तो फ्रेंड्स, आज की जो रेसिपी है बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही आसान तरीके से बचे हुए चावल से बनके तैयार हो जाएगी। तो देखने में ही कितनी यम्मी लग रही है ना। तो मैं आपको बता दूं कि कौन सी रेसिपी है। फ्रेंड्स, ये Chhattisgarh की फर्रा की रेसिपी है जो कि बचे हुए चावल से बनाई जाती है। बड़े ही आसान तरीके से आप इसे बना लेंगे। तो इसमें थोड़ा सा मैंने twist दिया है। तो सबसे पहले हरे धनिया की पत्तियाँ जो है ना, हम काट के मिक्सर की जार में डाल करके उसे एक पेस्ट जैसा रेडी कर लेंगे। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, हमने मिक्सिंग जार में उसे डाल दिया है और उसका हमें एक पेस्ट रेडी कर लेना है। यहाँ ये थोड़ा सा दरदरा है, अब इसमें हम राइस मिला देंगे। ये जो चावल बचा हुआ चावल है ना, तो एक कटोरी बचा हुआ रात का चावल है, उसे हम मिक्सिंग जार में डाल देंगे। तो आप इसे नाश्ते में भी बना सकते हैं और स्नैक्स आइटम में भी आप इसे बना सकते हैं, या फिर बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं बना के। और ये एक कटोरी उसी कटोरी से चावल पाउडर था। अब ये पेस्ट तो बन चुका है, तो इसे हम अके-, अलग बाउल में शिफ्ट कर देंगे क्योंकि हमें इसका एक डो लगाना है। ये ब्लैक पेपर पाउडर हमने लिया है चौथाई छोटे चम्मच, और राइस, अ, फ्लोर मीन्स चावल का आटा हमने एक कटोरी लिया था, स्वाद के अनुसार नमक। लेकिन चावल का आटा जो है फ्रेंड्स, हम एक बार में एक कटोरी नहीं डालेंगे, हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डो लगाएंगे क्योंकि हम इसमें पानी बिल्कुल नहीं ऐड करेंगे। तो ये चावल का जो आटा है पाउडर, चावल पाउडर, उसे हम थोड़ा-थोड़ा डालते हुए डो लगाएंगे। एक रोटी का आटा जैसे हम लगाते हैं ना गाइस, तो वैसा हम एक रोटी का आटा लगा लेंगे। तो, अ, इसी तरह से हमें एक डो, जिस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ, थोड़ा-थोड़ा डालते हुए आपको एक डो रेडी कर लेना है। तो यहाँ ये डो जो है ऑलमोस्ट रेडी होने ही वाला है। थोड़ा सा ये हाथ में चिपकता है तो कोई बात नहीं है फ्रेंड्स, आप थोड़ा सा ऑयल ले लीजिए यहाँ पे और अच्छी तरह से इसे थोड़ा सा हमें गूंदने की ज़रूरत होगी क्योंकि, अ, पका हुआ चावल है तो ये काफ़ी सॉफ्ट रहता है। तो यहाँ हमने डो लगा के तैयार कर लिया। बहुत ही झटपट बन के रेडी हो जाती है ये रेसिपी। और फ्रेंड्स, मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये देखिए फ्रेंड्स, एक कटोरी में इतना चावल का पाउडर जो है वो बच गया है। अब हम थोड़ा सा हथेली पे कोई भी ऑयल लगा लेंगे। अब देखिए, हम छोटी सी एक गोली लेंगे इसका और हाथों में इस तरह से इसको बनाएंगे, फर्रे का अ, रूप देंगे इसे। फ्रेंड्स, हम इसे कोई, अ, बड़ा कोई छोटा इसी तरह से करके हम फर्रा बना लेंगे। बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही जल्दी ये फर्रा बनके तैयार हो जाता है। तो इसी तरह से मैंने सारे फर्रे को रेडी कर लिया था। और ये देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, तो ये हरा हरा दिख रहा है। तो ये धनिया की पत्तियाँ जो हमने डाली थी ना, उसी की वजह से ये हरा हरा दिख रहा है, देखने में बड़ा ही खूबसूरत लग रहा है। अब हमें जो इसका आगे का प्रोसेस है वो करना है। सारे फर्रे मैंने इसी तरह से तैयार कर लिए हैं उस आटे से। अब कढ़ाई गर्म किया, कढ़ाई में हमने एक बड़े चम्मच सरसों का तेल डाला, फिर उसमें हमने आधे छोटी चम्मच जीरा डाल दिया है, साबुत जीरा।
तो जीरा जैसे ही चटकने लगे फ्रेंड्स, इसमें हम डालेंगे आधे छोटे चम्मच सरसों के दाने, राई और दो लाल मिर्च तोड़ के हमने इसमें डाल दिया है। तो ये फोड़न जो हमने डाला है, तो जैसे ही इसे चटकने की आवाज़ें आने लगेंगी फ्रेंड्स, हम इसमें डाल देंगे एक डंठल करी पत्ता और इसे थोड़ा सा सौटे कर लेना है। और इसे जैसे ही अच्छी सी खुशबू आए ना फ्रेंड्स, तो इसमें हम तिल डाल देंगे। ये सफ़ेद तिल है, तो इसे आप इसमें डाल के अच्छे से सौटे कीजिए, ये भी चटकने लगता है और इसका स्वाद बड़ा ही अच्छा आता है इस रेसिपी में। इसलिए सफ़ेद तिल डाले। लाल मिर्च पाउडर हमने डाला है आधी छोटी चम्मच और अब इसमें आधा कप पानी हम डालेंगे। ये जो भी तड़का हमने रेडी किया इसमें आधा कप पानी डाल देंगे और इसे एक बॉयल आने तक पकाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, उसी कटोरी का हमने इस्तेमाल किया। इसमें थोड़ा सा नमक हमने डाल दिया था, जो कि मैं दिखा नहीं पाई, आप इसमें डाल देना क्योंकि फरे में ऑलरेडी हमने नमक डाला था। तो ये नमक हमने इसमें डाल दिया है, हल्का सा डालना है ताकि बैलेंस बन जाए। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, इसमें बॉयल आने लगा है। अब जो फर्रे हैं तैयार, उनको हम इसमें डाल देंगे और इसे भी हम बिल्कुल नहीं चलाएंगे, नहीं तो ये पूरा सॉगी हो जाएगा। अब इसे हमें ढक देना है और इसमें जब उबाल आएगा ना, तो इसका साइंस मैं आपको बताती हूँ। ये जो चावल पाउडर हमने मिक्स किया है ना, तो वो इसे स्टेबल बना देगा और इसे हमें अच्छे से सुखा देना है। तो पानी अभी है तो चावल पाउडर इसमें पानी जो है पूरा सोख लेगा। देखिए कुछ देर में पानी कितना सोख चुका है। तो थोड़ा सा हम हल्के हाथों से इसे चलाएंगे, नहीं तो ये टूट जाएंगे। तो हल्के हाथों से आपको इसे चला लेना है, जैसे कि मैं अभी चला रही हूँ। और जो हमने इसमें तड़का दिया था तिल का, जीरा का और सरसों का, ये देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है ना। और फरे तो हरे थे, हल्के हरे कलर के। तो वीडियो पसंद आई है फ्रेंड्स तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यदि पहली बार हैं तो। और यदि हमेशा मेरी वीडियो देखते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाकर एक कमेंट कीजिए। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।